नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Pratipaksh Samvad पर। मैं हूं आपके साथ मेघना सचदेवा। अल्मोड़ा जनपद की छह विधानसभाओं की चुनावी फिजा की बानगी का जायजा लेने के लिए अल्मोड़ा, सोमेश्वर, द्वाराहाट, रानीखेत, सल्ट और जागेश्वर विधानसभा क्षेत्रों का मोटा माटी सर्वे से फिलवक्त पता लगता है कि मतदाता की खामोशी चौंकाने वाले परिणाम ला सकती है। ये खामोशी मतदान के तौर पर ही टूटेगी, ऐसा जान पड़ता है। खामोश मतदाता का समर्थन किसे मिलता है ये कह नहीं सकते। दरअसल इस चुनाव का मिजाज पिछले विधानसभा चुनाव से दीगर होने जा रहा है, क्योंकि इस बार ना तो पिछले विधानसभा चुनाव की तरह मोदी लहर का जलवा है और ना ही कांग्रेस को लेकर कोई उत्साह। ये गौरतलब है कि पिछले चुनाव में भाजपा के ऐसे ना उम्मीदवार प्रत्याशी भी खासे अंतर से जीत दर्ज कराकर विधानसभा को रवाना हुए थे, जिन पर भाजपा को खुद भरोसा था ही नहीं। कुछ ऐसे परिणाम भी भाजपा को देखने को मिले जिन पर भरोसा जाहिर किया, वो सीट हाथ से निकल गई। इस मर्तबा ना भाजपा की लहर है ना कांग्रेस के प्रति कोई उत्साह, बाकी दलों या निर्दलियों की भी कोई फिजा नहीं। ऐसे में पार्टियों के परंपरागत वोट और प्रत्याशी की अपनी योग्यता ही उसका बेड़ा पार लगाएगी। अभी के हालातों में तो यही लगता है। हार जीत में बड़ा कारण मतदान का प्रतिशत तय करने वाला है। कोविड महामारी के चलते पोलिंग बूथ तक कितने मतदाता पहुंच पाते हैं या कार्यकर्ता वोट डलवाने में कामयाब होते हैं, ये बड़ा सवाल है। बहराइच जिले की छह विधानसभा सीटों में कुल इक्यावन प्रत्याशी चुनावी समर में डटे हैं, जिसमें द्वाराहाट विधानसभा सीट से सर्वाधिक दस उम्मीदवार, अल्मोड़ा से नौ, रानीखेत से आठ, जागेश्वर से सात, सल्ट से नौ और सोमेश्वर विधानसभा सीट से आठ उम्मीदवार अपना भाग्य आजमाने चुनाव में उतरे हैं। अल्मोड़ा में भाजपा से कैलाश शर्मा, कांग्रेस से मनोज तिवारी, बसपा से अशोक कुमार, आम आदमी पार्टी से अमित जोशी, सपा से अर्जुन सिंह भाकुनी, उपा से गोपाल राम और UKD से भानु प्रकाश जोशी के अतिरिक्त निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर विनय किरौला और विनोद चंद्र तिवारी शामिल हैं। रानीखेत विधानसभा में कांग्रेस से करण मारा, भाजपा से प्रमोद नैनवाल, बसपा से मनोज कुमार, उक्रांद से तुला सिंह तड़ियाल और आम आदमी पार्टी से नंदन सिंह बिष्ट, निर्दलीय के तौर पर सुनीता रिखाड़ी और दीपक करकेती शामिल हैं। जागेश्वर विधानसभा सीट से कांग्रेस के गोविंद सिंह कुजवाल, भाजपा से मोहन सिंह मेहरा, सपा से नारायण राम, उपा से नारायण राम और आम आदमी पार्टी से तारा दत्त पांडे, मनीष सिंह नेगी और UKD से समाजवादी पार्टी से रमेश सनवाल शामिल हैं। सोमेश्वर विधानसभा की अगर बात की जाए तो भाजपा से सिटिंग गेटिंग का फॉर्मूला अपनाते हुए रेखा आर्या को मैदान में उतारा गया, तो कांग्रेस से राजेंद्र बाराकोटी को टिकट दिया गया। उपा से किरण आर्या को टिकट मिला है। पीपल्स पार्टी ऑफ India ने दिनेश चंद्र, बलवंत आर्य सपा से हरीश चंद्र, आप से गोविंद लाल और मधुलता निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनावी मैदान में है। अब बात करते हैं सल्ट विधानसभा की, तो यहां से भाजपा के विधायक रहे महेश जीना, कांग्रेस से पूर्व विधायक रणजीत सिंह रावत, बसपा से भाले शंकर आर्य, जगदीश चंद्र, उपा से भूपेंद्र सिंह, सपा से, उसके बाद राकेश नाथ, अगर बात की जाए तो यूकेडी से, वहीं अगर आगे बात की जाए तो निर्दलीय के तौर पर भी कई प्रत्याशी अपना भाग्य आजमा रहे हैं। द्वाराहाट विधानसभा से भाजपा के अनिल शाही, कांग्रेस के पूर्व मदन सिंह बिष्ट, यूकेडी से पूर्व विधायक पुष्पेश त्रिपाठी, बसपा से आनंद वल्लभ, सपा से गणेश चंद्र, आप से Prakash Chandra, People's Party of India से डॉक्टर प्रमोद कुमार के साथ नवीन चंद्र जोशी, भोपाल सिंह उर्फ पप्पू भंडारी और राजेंद्र सिंह निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनावी मैदान में डटे हुए हैं। जिले के छह विधानसभाओं का अगर क्षेत्रवार फौरी सर्वे में देखने को मिलता है कि कहीं कोई उत्साह मतदाताओं में है ही नहीं, मतदान के प्रति निराशा का भाव देखने को मिलता है। सुदूर ग्रामीण इलाकों में जहां मतदाता बड़ी बेबाकी के साथ प्रत्याशी या पार्टी का नाम ले रहा था, इस बार उसका टका से जवाब है कि आने को तो सभी आ रहे हैं, लेकिन कुछ समझ में आ नहीं रहा। देखो किसकी लॉटरी लग जाती है या फिर पता नहीं लगता, महाराज जो हो रहा है होगा। 10 मार्च को क्या होगा ये बताने की स्थिति में कोई नजर नहीं आ रहा। भले कोई लाख दावे करे कि पुख्ता तौर पर कुछ कहने से सियासत के तमाम पारखी भी गुरेज कर रहे हैं। चुनाव आयोग की सख्ती से बैनर पोस्टर का युद्ध भी कोई उम्मीद जगाता नहीं दिख रहा। मोटे तौर पर पोस्टर प्रतिस्पर्धा को देखें तो सभी बराबरी में दिखाई पड़ते हैं। अंदरखाने मतदाता को अपने पाले में करने के लिए उम्मीदवार अपनी तिजोरी का मुंह खोले हुए हैं। बावजूद इसके कहीं पर कांग्रेस आगे है तो कहीं पर भाजपा बाजी मार रही है। यूकेडी भी अपनी पूरी ताकत के साथ द्वाराहाट सीट में आशावान नजर आ रही है, तो वहीं आम आदमी पार्टी भी अपनी पुख्ता उपस्थिति दर्ज करा रही है। विधानसभा के पुराने चुनाव परिणामों पर अगर नजर डालें तो जागेश्वर विधान क्षेत्र के कांग्रेस उम्मीदवार गोविंद सिंह कुंजवाल चार बार निरंतर चुनाव जीतकर अपना रिकॉर्ड कायम कर चुके हैं। पार्टी में उनका कद इतना बड़ा है कि उन्हें भविष्य में सीएम के तौर पर भी देख सकते हैं। जागेश्वर से इस बार कुंजवाल के सामने चुनावी रण में उनके पुराने सेनापति और पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष मोहन सिंह मेहरा भाजपा से ताल ठोक रहे हैं। राज्य बनने के बाद से पहले चुनाव में अल्मोड़ा की सीट भाजपा के खाते में लाने वाले कैलाश शर्मा तीसरी बार चुनावी मैदान में हैं। उनका सामना है दो बार के विधायक रहे मनोज तिवारी से। जिले की एकमात्र आरक्षित विधानसभा सीट सोमेश्वर से कांग्रेस के पूर्व जिला अध्यक्ष राजेंद्र बाराकोटी पर भरोसा जाहिर किया गया है। उनका मुकाबला कभी कांग्रेस में रही और अब भाजपा सरकार की पूर्व कैबिनेट मंत्री रेखा आर्या से है। सोमेश्वर में 2022 में कांग्रेस के प्रदीप टमटा विजयी रहे। उसके बाद भाजपा के अजय टमटा ने बाजी मारी। 2012 में रेखा आर्या ने कांग्रेस की टिकट पर चुनाव जीता और 2017 में रेखा आर्या ने बीजेपी का दामन थामा और कैबिनेट मंत्री तक पहुंच गई। यूकेडी का गढ़ कहा जाने वाले द्वाराहाट विधानसभा में दल संस्थापक विपिन चंद्र त्रिपाठी 2002 में विधायक चुने गए। उनकी मृत्यु के बाद लगातार दो बार चुनाव में पुष्पेश त्रिपाठी को यहां की जनता ने देहरादून भेजा। 2012 में कांग्रेस के मदन सिंह बिष्ट विधायक बने। 17 में चुनाव में भाजपा के महेश नेगी चुनाव जीते। रानीखेत में 2002 और 12 में भाजपा के अजय भट्ट जीत हासिल कर चुके हैं। 2007 और 17 में कांग्रेस के करण माहरा ने सीट हासिल की। अब उनके सामने भाजपा से प्रमोद नैनवाल मैदान में है। सल्ट में भी कांग्रेस के मौजूदा कार्यकर्ता प्रदेश अध्यक्ष रणजीत सिंह रावत मैदान में है।
रंजीत यहां से दो बार विधायक चुने गए हैं। 2012 और 17 में परिसीमन के बाद सुरेंद्र सिंह जीना भाजपा की ओर से जीतते आए हैं। उनके निधन के बाद 2021 के चुनाव में उनके भाई महेश जीना ने जीत दर्ज की। इस बार चुनाव में उनके मुकाबले में कांग्रेस से विधायक रहे रंजीत रावत चुनावी मैदान में है। कुल मिलाकर छह विधानसभा सीट वाले अल्मोड़ा जिले में चुनाव लगातार जोर पकड़ रहा है। जहां कांग्रेस ने अपने पुराने योद्धाओं पर भरोसा जाहिर किया है, वहीं भाजपा अपने आंतरिक सर्वे पर खरे उतरे दो नए चेहरे मोहन सिंह मेहरा और अनिल शाही को चुनाव लड़ा रही है। देखना यह है कि मोदी लहर में भी अपनी सीटें बरकरार रखने वाले कांग्रेस के दिग्गज नेता गोविंद सिंह कुंजवाल और विधानसभा में प्रतिपक्ष के उपनेता रहे करण माहरा कैसा प्रदर्शन करते हैं, क्योंकि इस बार का चुनाव बिन बयार और लहर दिखाई दे रहा है। अब जबकि मतदान में हफ्ते भर का भी वक्त नहीं बचा है, कोविड के चलते किसी बड़े नेता की चुनावी सभाओं की संभावनाएं कम है। ऐसे में उम्मीदवारों के हाथों ही उनकी नाव की पतवार है। फिलहाल के लिए हमारे इस खास कार्यक्रम में इतना ही। आप देखते रहिए प्रतिपक्ष संवाद। नमस्कार, धन्यवाद।